धरना इंसाफ। फैज़ आबाद बंद था, सड़क पर हौका आलम था। एक पुलिस सार्जेंट चौक में खड़ा था। ट्रैफिक ज़्यादा थी, गाड़ी पर गाड़ी चढ़ी हुई थी। बम्पर से बम्पर टकरा रहा था। मैंने सार्जेंट से पूछा, कोई रास्ता मौजूद है? उसने आई एट की तरफ इशारा कर दिया। मैं इस्लामाबाद की तरफ से आया था और इस्लामाबाद ही जाना चाहता था। चुनांचे मैं फ़ौरन आई एट की तरफ मुड़ गया, मगर मैं जूं ही आई एट की तरफ मुड़ा, मुझे ट्रैफिक का बहाव रावलपिंडी की तरफ ले गया। सिक्स्थ रोड पर गाड़ियां फंसी हुई थीं, मैं भी उनमें फंस गया। पुलिस और ट्रैफिक पुलिस का दौर दूर तक कोई निशान नहीं था। अहल तशय्युअ ने क्वेटा में नब्बे लोगों की हलाकत के बाद मुल्क भर में धरने शुरू कर दिए थे। रावलपिंडी और इस्लामाबाद भी उन धरनों का हदफ था। फैज़ आबाद रावलपिंडी से इस्लामाबाद में दाखिले का सबसे बड़ा ज़रिया है। ये मकाम सबसे पहले बंद हुआ और धरने आहिस्ता आहिस्ता अब दूसरे एंट्री पॉइंट्स की तरफ बढ़ रहे थे। मैं इस्लामाबाद से आया था और इस्लामाबाद ही जाना चाहता था, लेकिन मुझे ट्रैफिक, धरने और बदनसीबी रावलपिंडी की तरफ ले गई। हम सिक्स्थ रोड पर पवन घंटा फंसे रहे। वहां से मरी रोड पर आए तो ट्रैफिक का बहाव माल रोड की तरफ ले गया। माल रोड पर भी ट्रैफिक जैम थी। मोटरवे की तरफ जाने वाला रास्ता बंद हो चुका था। हम लोग एयरपोर्ट की तरफ चल पड़े। एयरपोर्ट के करीब पहुंचे तो एयरपोर्ट के सामने भी टायरों को आग लगी थी और सड़क पर पत्थर रखकर रास्ता बंद कर दिया गया था। पुलिस वहां भी मौजूद नहीं थी। सामने सड़क पर बीस पच्चीस नौजवान हाथों में डंडे उठाकर खड़े थे। गाड़ियां वन वे की खिलाफ वर्जी करते हुए वापस मुड़े और हम वहां से रावल रोड पर आ गए। रावल रोड पर भी हजारों गाड़ियां खड़ी थीं। ये आहिस्ता आहिस्ता सरकती हुई मरी रोड पर आए। हम मरी रोड से दोबारा फैज़ आबाद पहुंचे, मगर फैज़ आबाद तीन अतराफ से बंद थी। वहां से एक बार फिर सिक्स्थ रोड आए और सिक्स्थ रोड पर फंस गए। सिक्स्थ रोड के आखिर में ट्रक खड़े करके रास्ता बंद कर दिया गया था। मेरे आगे और पीछे हजारों गाड़ियां थीं। गाड़ियों में ख़वातीन भी थीं, बच्चे भी और बुजुर्ग भी। मुझे रोड पर रास्ते तलाश करते हुए तीसरा घंटा शुरू हो चुका था। मेरा शुगर लेवल डाउन हो रहा था, पेट्रोल तेजी से ख़त्म हो रहा था और मसाना फटने के करीब पहुंच चुका था। मैं बेबसी और बेचारगी का शिकार हो चुका था। गाड़ियां एक बार फिर मरी रोड की तरफ मुड़ने लगीं। मैं सड़क के आखिर तक पहुंचा। आखिर में ट्रक खड़े थे और ट्रकों के सामने दस पंद्रह नौजवान हाथों में डंडे लेकर खड़े थे। मैं धरने के इंचार्ज के पास गया और उससे ख़वातीन और बच्चों पर रहम खाने की दरख्वास्त की। उसने घूर कर मेरी तरफ देखा और नफरत से बोला, क्वेटा में हमारी औरतें और बच्चे दो दिन से छियासी लाशें सड़क पर रख कर बैठी हैं।
क्या आपको उन बच्चों और औरतों पर रहम आया है? आपको खुले आसमान तले बैठी वो औरतें और बच्चे दिखाई नहीं दे रहे और गाड़ियों में बैठे बच्चे और औरतें नज़र आ रही हैं। मैं बेबसी से दाएं बाएं देखने लगा। वो बोला, अब लोग एक दिन अपने बेटे या भाई या वालिद की नाश सड़क पर रख कर बैठे। मैं इसके बाद आपसे पूछूंगा, आपको ये गाड़ियां और इनमें बैठे लोग दिखाई देते हैं? मैंने अर्ज़ किया, लेकिन किरानी रोड के सानिहे में इन बेचारों का क्या कसूर है? ये तो बेगुनाह हैं। वो बोला, बेगुनाहों के रास्ते रुकेंगे तो उन्हें हम बेगुनाहों के मजालिम नज़र आएंगे। मैं चुपचाप गाड़ी में बैठ गया। हुजूम में मौजूद एक नौजवान को मुझ पर रहम आ गया। उसने मुझे इशारा किया, एक मिनट के लिए एक ट्रक हटाया और मुझे रास्ता दे दिया। मैं तीन घंटे बाद इस्लामाबाद में दाखिल हुआ, लेकिन धरने अभी बाकी थे। मैं रास्ते में चार धरनों पर रुका। लोगों ने मुझ पर रहम किया और मैं आध घंटे की मजीद खुआरी के बाद दफ्तर पहुंच गया। मैं अकेला इस सूरत हाल का शिकार नहीं था। मंगल उन्नीस फरवरी दो हज़ार तेरह के दिन मुल्क भर में सात सौ बहत्तर धरने हुए और कराची से लेकर अस्तूर तक सारी सड़कें बंद रहीं। मुल्क में पहली बार airports, railway, bus service, taxi service, motorway और आम गाड़ियां बंद हुईं और लोग घरों, दफ्तरों, सड़कों, एयरपोर्ट्स, रेलवे स्टेशंस, स्कूलों, यूनिवर्सिटियों और अस्पतालों में महसूर होकर रह गए। एम्बुलेंसेज सड़कों पर रुक गईं, डॉक्टर सड़कों पर फंस गए और मरीज दहलीज पर बैठकर मेडिकल हेल्प का इंतज़ार करते रहे। पूरा मुल्क मफलूज था। अब गाड़ी से उतरकर धरना देने वालों को देखते थे तो ये एक दो दर्जन लोग होते थे और आप इसके बाद पुलिस को तलाश करते थे तो वो दूर दूर तक दिखाई नहीं देती थी और आप अपने आप से पूछते थे, स्टेट कहाँ है? आपको कोई जवाब नहीं मिलता था। और ये पाँच साल की मुसलसल जमहूरियत का आखिरी तोहफा था। ये दुरुस्त है, क्वेटा में हज़ारा कम्युनिटी पर जुल्म हो रहा है। पिछले चंद सालों में उनके एक हज़ार लोग मारे गए। दस जनवरी को तीन बम धमाके हुए, सौ लोग मारे गए। लवाहिकीन तीन दिन तक नाशें सड़क पर रख कर बैठे रहे, लेकिन हुकूमत कान लपेट कर सोई रही। अगर इस वक्त अल्लामा ताहिर अल कादरी के धरने का दबाव न होता तो शायद नाशें महीनों वहां पड़ी रहती। हुकूमत ताहिर अल कादरी के खौफ की वजह से क्वेटा गई और लोग गवर्नर राज के एवज़ नाशें दफनाने पर तैयार हुए। सोलह फरवरी को इस नौइयत का एक और वाक़या हुआ। इस वाक़ये में भी सौ लोग मारे गए और हज़ारा कम्युनिटी एक बार फिर नाशें सड़क पर रखने पर मजबूर हो गई। मुल्क भर के शिया हजरात ने उनका साथ दिया। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में सात सौ बहत्तर धरने हुए और पाकिस्तान एक दिन के लिए अमलन मफलूज होकर रह गया। स्टेट मंजर से गायब हो गई और मुल्क में कोई इदारा, कोई शख्स सूरत हाल को संभालने, मुजाहिरीन से मुज़ाकरात करने, सड़कें खुलवाने और।
ट्रैफिक में फंसे बेबस लोगों को निकालने के लिए आगे ना आया और आम लोग बेबसी की तस्वीर बनकर आसमान की तरफ देखते रहे। उन्नीस फरवरी को सड़कों पर खड़े लोगों को महसूस हो रहा था हुकूमत ने पाँच बरसों में इंसाफ का एक नया निज़ाम मुतारफ़ करवा दिया है। ये धरना निज़ाम है। मुल्क का जो भी शख्स बिजली चाहता है, गैस चाहता है, पेट्रोल और रोज़गार चाहता है, जिसे डॉक्टर और दवा चाहिए, जो अपनी तनख्वाहों में इजाफा करवाना चाहता है, जो स्कूल का उस्ताद बदलवाना चाहता है, जिसे रेलवे और सरकारी बसें पसंद नहीं, जो एस एच ओ, पटवारी और सिविल जज तब्दील कराना चाहता है और जिसे अदालत और सरकारी महकमे इंसाफ नहीं दे रहे, वो सड़क पर आए, दो डंडे उठाए, सड़क पर चंद पत्थर रखे और रियासत से अपना मुतालबा मनवा ले। हद यह है ट्रक और आयल टैंकर्स के मालिकान हाईवेज पर ट्रक खड़े करते हैं और रियासत दो घंटे में उनके कदमों में झक जाती है। सी एन जी मालिकान हड़ताल पर जाते हैं। पंद्रह लाख गाड़ियां सड़कों पर खड़ी हो जाती हैं और हुकूमत उनके मुतालबात मानने पर मजबूर हो जाती है। पावर प्लांट्स के मालिकान अपना मुतालबा मनवाने के लिए बिजली की पैदावार कम कर देते हैं और वज़ारत ख़जाना उनका बिल पे कर देती है और आखिर में क्वेटा की हज़ारा कम्युनिटी भी इंसाफ के लिए नाशें सड़कों पर रखने पर मजबूर हो जाती है और उसके बाद वज़ीर आज़म भी एक्टिव हो जाते हैं, काबीना का इजलास भी हो जाता है, पार्लियामेंट में शिया कलंक पर बहस भी हो जाती है और सुप्रीम कोर्ट भी सुमोटो नोटिस ले लेती है। क्या मुल्क के अट्ठारह करोड़ लोगों के लिए ये पैगाम नहीं? आपको इंसाफ इस वक्त तक नहीं मिलेगा अब जब तक अपने किसी प्यारे की नाश सड़क पर नहीं रखते, अब जब तक डंडे लेकर सड़क पर नहीं आते व फिर धरना नहीं देते। मुल्क की हालत यह है, आज सियासी जमातों के कारकुन भी अपनी बात पार्टी क़यादत तक पहुंचाने के लिए धरने और मीडिया के सामने सीना कोबी करने पर मजबूर हैं और उन्हें भी उनकी पार्टी उस वक्त तक टाइम नहीं देती जब तक ये कोई बड़ी सड़क बंद नहीं कर देते। कल फैसलाबाद में वकला ने अदालत का फर्नीचर तोड़ दिया, डी सी ओ ऑफिस बर्बाद कर दिया और ज़िला चौक में धरना देकर बैठ गए। और आज के बाद रियासती मशीनरी एक्टिव हो गई। क्या मुल्क में अब सिर्फ धरने से इंसाफ मिलेगा? और अगर ये इंसाफ का वाहिद तरीका रह गया तो फिर हम अवाम कहाँ जाएं? क्या हमें भी सड़क पर निकलने के हक के लिए धरना देना पड़ेगा और डंडे उठाना पड़ेंगे?